सो हे गाइस, आप सभी का TalkBy Viraj चैनल में स्वागत है। फिल्म निर्माता सी premkumar अपनी नवनिर्मित फिल्म meiyazhagan के साथ एक बार फिर कुछ नया पेश कर रहे हैं, जिसमें वे जीवन के दुख और साधारण सुख की पुरानी यादों से भरपूर खोज रहे हैं। ऐसी चीजें जिसमें हमें अधिकांश लोग बड़ी और महंगी आकांक्षाओं की खोज में दिख रहे हैं। meiyazhagan दो मुख्य किरदारों पर आधारित है, एक अनाम व्यक्ति और अरुण मोजीवर्तम या अरुल। अरुल एक हौसित शहरी निवासी है जो 9 से 5 की नौकरी करता है और हमेशा बिलों का भुगतान करने की चिंता में रहता है। इसके विपरीत अनाम व्यक्ति एक पूर्ण और स्वतंत्र जीवन जीता है। उसके पास एक बैल है जिसका नाम धोनी है, जो जल्लीकट्टू के आयोजन में अपराजित है। उसके दोस्त का एक घनिष्ठ समूह है जो उसे सुबह 3 बजे बियर लाकर देता है और एक बड़ा परिवार है जो वास्तव में उसकी परवाह करता है। दूसरी ओर अरुल इन सुख सुविधाओं से वंचित है क्योंकि उसे अपने करीबी रिश्तेदारों के बीच संपत्ति विवाद के कारण 22 साल पहले अपना गुहनगर छोड़ने के लिए मजबूर होना पड़ा था। तब से अरुल और उसके परिवार ने अपने रिश्तेदारों और उनके अतीत से दूरी बनाई रखी है। अरुल को अनिच्छा से अपने चचेरे भाई की शादी के लिए अपने गृहनगर लौटने के लिए मजबूर होना पड़ता है। केवल अपनी बहन के प्यार के लिए वहाँ वह एक अनाम व्यक्ति से मिलता है जो अरुल के लिए अजनबी है, लेकिन कोई ऐसा व्यक्ति उसके पूरे इतिहास को जानना चाहता है। शुरू में अरुल उसे एक गांव का मूर्ख समझकर खारिज कर देता है। उस आदमी के अति उत्साह और बातूनी स्वभाव के लिए अपनी नापसंदी को छिपाता है। हालांकि आदमी की असलियत का एहसास होने पर अरुल जल्द ही उसे अपने प्यार करने लगता है। उसके चरित्र में दिखाव का एक निशान नहीं है। उस आदमी के घर पर बिताई गई भाग्यशाली रात अरुल को खुद को फिर से खोजने का मौका देती है। शहर में आने से और चूहे की दौड़ में फंसने से पहले वह जो था उससे फिर से जुड़ता जा रहा था। premkumar इस बात के लिए एक सम्मोहक तर्क देते हैं कि हमें अपने इतिहास, परिवार और उस भूमि को क्यों समझना चाहिए जहाँ से हम आए हैं। उनका तर्क है कि जब हम याद करते हैं कि हम कौन हैं तभी हम आत्मबोध विकसित कर सकते हैं। एक ऐसा आधार जो हमें एक मजेदार रात के दौरान कुछ बियर के साथ फिर से बताने लायक जीवन जीने की अनुमति देता है। karthi का अनाम आदमी अपना इतिहास जानता है और उसमें दर्ज होने लायक जीवन जीता है। उसके विपरीत अरुल एक निष्क्रिय परिवेशक बना हुआ है, शायद ही कभी जीवन में भाग लेता है और असह्य होकर दिखाता है कि उसके पास है क्या। नामहीन व्यक्ति ने निजी कहानियां साझा की है जो पुरानी यादों से शुरू होती है, लेकिन आगे चलकर ऐसी पल आते हैं कि आपके रोंगटे खड़े कर सकते हैं। बैल और साइकिल की कहानी दोनों ही बहुत खास है जो आपके आंखों में से आंसू ला सकती है। एक कहानी वास्तव में तब सफल होती है जब वह आपको इतनी गहराई से अपने में समाहित कर लेती है कि आप स्पष्ट उत्तर को देखने में विफल हो जाते हैं, भले ही वह आपके सामने क्यों न हो। ऐसा तब होता है जब आप अपनी बाहरी व्यक्ति के रूप में नहीं देख रहे होते, बल्कि पूरी तरह से पात्रों के दिमाग में होते। आप केवल वही जानते हैं जो वे जानते हैं और आप अनजाने में उस पल से बाहर नहीं निकलने का फैसला करते, उनके साथ उत्तर खोजने के लिए उत्सुक होते हैं। यह एक ऐसी फिल्म का संकेत है जिसने वास्तव में आपकी कम-, कल्पना और आपके दिल पर कब्जा कर लिया है। meiyazhagan एक ऐसी फिल्म है जो कहानी के असली ताकत को दर्शाती है। सी premkumar की अपनी कथा शैली में अटूट विश्वास को देखना खुशी की बात है। ऐसे समय में जब यह व्यापक रूप से माना जाता है कि दर्शकों का ध्यान खींचने के लिए आपको बड़ी अधिक शानदार फिल्में बनाने की जरूरत है। उन्होंने एक ऐसी फिल्म बनाई है जो दर्शकों का आसानी से बांध लेती है। जिस तरह से उन्होंने MEIYAZHAGAN को उजागर किया है वो आपको इसकी दुनिया में खींचता है, जिसे आप इसके पात्रों के साथ कई तरह के भावनाओं का अनुभव कर सकते हैं। आंशिक रूप से इसलिए क्योंकि आप इन कहानियों के पीछे की ईमानदारी को महसूस कर सकते हैं।